नमस्कार, मैं सोनिया सिंह और स्वागत है बीट the Competition पे। तो हर बार की तरह ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। जी हाँ, मैं बात करने जा रही हूँ यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लेकर के, यानी NEP के बारे में मैं डिस्कस यहाँ पर आपके साथ करूँगी। अब ये क्यों आपके लिए इम्पोर्टेंट है पहले ये जान लेते हैं, फिर हम ये भी जानेंगे कि इस वीडियो में हम किन किन जो है ऑब्जेक्टिव्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और क्यों क्यों ये टॉपिक आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। देखिए, NEP का जो, अगर मैं NEP 2020 की बात करूँ तो ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके सिलेबस में खास तौर पर अलग से पूछा गया है। और वैसे भी अगर आप शिक्षा जगत से जुड़े हुए हैं, अध्यापक बनने की के रास्ते पर हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपको NEP के बारे में पूर्ण जानकारी होना आवश्यक है। और बिल्कुल 100% से भी ज़्यादा कि इसकी उम्मीद है कि NEP से सवाल आपको ज़रूर पूछा ही पूछा जाएगा। तो आज इस NEP के जो NEP का जो हमारा ये लेक्चर है उसमें मैं MCQs के थ्रू आपको डिस्कस करूँगी चीज़ें। हालाँकि जब मैंने यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 आपको पूरी की पूरी पढ़ाई थी तो मैंने सारे के सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर ली थी कि NEP क्यों इंपॉर्टेंट है। थ्योरी सेक्शन की अगर मैं बात करूँ, मैं यहाँ पर MCQs आपको इसलिए कवर करवा रही हूँ ताकि आपके दिमाग में कोई भी सवाल को लेकर के संशय ना रहे, डाउट ना रहे और आप सवालों को सही तरीके से समझ करके जवाब दे पाएँ। क्योंकि NEP आपसे अलग से पाँच नंबर का पूछा गया, पर इसका मतलब ये नहीं कि NEP सिर्फ पाँच नंबर का ही पूछा जाएगा। जब इन्होंने टीचिंग एप्टीट्यूड कह दिया है, इसका मतलब ये है कि NEP को किसी भी तरीके से जोड़ करके आपसे पूछा जा सकता है, चाहे वो आपका करेक्टरिस्टिक्स की बात हो, चाहे यहाँ पर स्मार्ट एजुकेशन की बात हो, चाहे यहाँ पर वोकेशनल एजुकेशन की बात हो, स्किल एजुकेशन की बात हो। तो काफ़ी हद तक आपको ध्यान में रखना है कि NEP से जुड़ा हुआ कोई भी ऐसा सवाल आपका यहाँ पर गलत ना हो। तो वीडियो को स्टार्ट करेंगे और साथ में मैं ये भी आपको बताऊँगी कि NEP में सवाल कौन-कौन से बनेंगे। ठीक है, अपनी बेहतर सुविधा के लिए आप वीडियो को 1.5x पे करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं ये बता दूँ कि इस वीडियो में आज के लिए आपके लिए क्या कुछ खास है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आज हम जानेंगे कि NEP है क्या, what is NEP 2020, 2020 है क्या, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसकी नीड क्या है। इन शॉर्ट मैं आपको बता करके आगे बढ़ूँगी। अगर जिन जो बच्चे नए हैं और या फिर जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर वो इस वीडियो को भी देख लेते हैं तो उनका काफ़ी हद तक काम हो जाएगा। लेकिन मैंने हमेशा आपसे एक बात बोली है कि नॉलेज का कोई शॉर्टकट नहीं है, सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं है, तो आपको वो थ्योरी वाली वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए ताकि आपको कोई भी डाउट यहाँ पर क्वेश्चंस को लेकर के ना रहे। तो सवालों को शुरू करने से पहले बहुत हद तक इंपॉर्टेंट है कि आप पहले यहाँ पर ये जान लें कि NEP जो एजुकेशन पॉलिसी आपकी 2020 वाली आई है, हालाँकि मैं बता चुकी हूँ बट इन शॉर्ट मैं क्विक समराइज करूँगी चीज़ों को आगे बढ़ते हुए।
तो 1986 के बाद 1986 के बाद आपकी नई NEP यहाँ पर आई है 2020 के ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी में ट्वेंटी सेंचुरी के बाद ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी में NEP 2020 लागू की गई है चौंतीस साल बाद। या ध्यान में रखिएगा, कई बार डायरेक्टली भी पूछ लेते हैं। और यहाँ पर क्या क्या इसकी ज़रूरतें हैं, अगर मैं नीट की बात करूँ तो कह रहे हैं कि यूनिवर्सलाइजेशन, वैश्वीकरण की जब हम बात करते हैं तो शिक्षा जगत में प्री स्कूल की जब हम बात कर रहे हैं, ठीक है, प्री स्कूल की हम बात करें टू सेकेंडरी स्कूल की तक की बात करें, यानी कि एक से लेकर के बारहवीं क्लास तक के बच्चों के बारे में बात कर रहे हैं लेवल को लेकर के, तो सौ प्रतिशत जी ई आर एजुकेशन में 2030 तक हमें लेकर के जाना है। अंडरलाइन कर रही हूँ मैं इस लाइन को, यहाँ से सवाल आपका बनेगा ही बनेगा, किसी भी शिफ्ट में बन जाए, अगर शिफ्ट में पेपर होते हैं हमारे तब, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि 100 प्रतिशत जी ई आर, जी ई आर का मतलब होता है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, यानी एनरोलमेंट क्या है, जितने बच्चे यहाँ पर एनरोल कर रहे हैं। जैसे जब मैंने आपसे यहाँ पर डिस्कस किया था आपके साथ एनसीएफ को लेकर के और आरटीई को लेकर के, राइट टू एजुकेशन को लेकर के, तो आप सबको मैंने एक बात डिस्कस की थी कि यहाँ पर जो है वैश्विक रिपोर्ट हमें ये बताती है कि 53% बच्चे हर साल शिक्षा को छोड़ देते हैं, किसी न किसी कारणवश या ड्रॉप आउट हो जाते हैं, या तो उनके पास स्कूल आसपास नहीं होते, या फिर स्कूल की दूरी बहुत ज़्यादा होती है, या फिर बहुत सारे सोशल या फिर इकोनॉमिक कारण यहाँ पर हो सकते हैं स्कूलों को छोड़ने का। तो इस एनरोलमेंट रेशियो को बढ़ाने के लिए, बच्चों का यहाँ पर एडमिशन्स बढ़ाने के लिए हमने यहाँ पर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को प्री स्कूल से लेकर के बारहवीं स्कूल तक में अलग अलग लेवल्स पे डिवाइड किया। और कब तक हमें ये अचीव करना है? सौ प्रतिशत दो हज़ार तीस तक। अंडरलाइन कर रहे हूँ, इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से बनेगा। जीईआर जो आपका यहाँ पर बात कर रहे हैं, यानी कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, जहाँ पर हायर एजुकेशन में रेस कितना हुआ है पचास प्रतिशत, स्कूली व्यवस्था में कितनी करनी है सौ प्रतिशत, हायर एजुकेशन में यानी जो बच्चे ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन मास्टर्स कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, वो कहाँ करनी है पचास प्रतिशत तक करनी है। और कब तक करनी है 2035 तक। अंडरलाइन कर रही हूँ, इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से बनेगा। कहाँ हायर एजुकेशन की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। यहाँ पर मैं ये भी बता दूं कि जीईआर में सबसे ज्यादा जो स्टेट हिंदुस्तान का अग्रिम है, यानी आगे बढ़ रहा है, वो है केरला। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ। और ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में सबसे ज्यादा जो हाइक पर है वो है तमिलनाडु। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि लिटरेसी में केरला जो है अग्रिम स्टेट्स में, राज्यों में काउंट किया जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। दो महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन आपको ध्यान में रखना है। सौ प्रतिशत तक जीईआर कब करना है 2030 तक, ठीक है, कहाँ स्कूलों में। पचास प्रतिशत तक जीईआर कहाँ बढ़ाना है 2035 तक। 3.5 करोड़ सीट्स नहीं पूछेगा आपसे, 50 परसेंट हंड्रेड परसेंट वाला सिनेरियो आता है, ज्यादा ये पूछा जाता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। नो रिजिड सेपरेशन, यानी कह रहे हैं कि एकेडमिक्स में और जो स्ट्रीम्स में, आप सबको पता है कि जो अभी NEP हमारा आया है उसमें ग्यारहवीं बारहवीं क्लासेस को लेकर के अलग अलग सब्जेक्ट्स को यहाँ पर लागू किया गया। पहले ये समस्या आती थी कि भाई साइंस वाले आर्ट्स नहीं पढ़ सकते, आर्ट्स वाले साइंस नहीं पढ़ सकते, लेकिन थोड़ा सा बदलाव करके एक्स्ट्रा करिकुलर सब्जेक्ट्स को ऐड करके बच्चों के होलिस्टिक डेवलपमेंट के ऊपर काम करने की बात की गई है। तो वोकेशनल स्ट्रीम्स के जो स्कूल्स हैं उनको लेकर के काफ़ी हद तक डिस्कशंस यहाँ पर की गई हैं, जो आपको ध्यान में रखना है। तो कोई यहाँ पर रिजिडिटी नहीं कि साइंस का क्लास का बच्चा साइंस की क्लास में ही बैठेगा। एकेडमिक स्ट्रीम्स का मतलब क्या है कि किसी भी स्ट्रीम का बच्चा अगर साइंस पढ़ रहा है तो लिटरेचर पढ़ सकता है, लिटरेचर वाला मैथ्स पढ़ सकता है, मैथ्स वाला मेडिकल पढ़ सकता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपको ध्यान में रखना है। एनईपी के द्वारा दो करोड़ के आसपास स्कूलों को यहाँ पर दोबारा से मेन स्ट्रीम में लाने की बात कही जा रही है। काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। मतलब ये है कि जो बच्चे स्कूल छोड़ चुके हैं, जो बच्चे दूरी बना ली है स्कूलों से, जो ड्रॉप आउट है, बीच में शिक्षा छोड़ चुके हैं या लड़कियों को पूर्ण एजुकेशन नहीं दी जाती है, उनको लेकर के उनको दोबारा से मेन स्ट्रीम में लेकर के आने की बात कही जा रही है। वोकेशनल एजुकेशन यहाँ पर क्लास सिक्स से लेकर के उनकी इंटर्नशिप्स के बारे में बात की जा रही है। वोकेशनल एजुकेशन का मतलब क्या है? जैसे IT IT sector हमारा होता है जहाँ पर बच्चे आईटीआई करते हैं, कई बच्चे यहाँ पर जो है शेफ्स के कोर्स करते हैं जहाँ पर बहुत सारे आयाम और बहुत सारी चीज़ें आपके पास खुल जाती हैं। बहुत सारे बच्चे दसवीं के बाद मैकेनिकल में आईटीज़ में जाते हैं, तो उसको लेकर के वोकेशनल एजुकेशन की बात यहाँ पर की जा रही है। तो क्लास सिक्स से लेकर के इंटर्नशिप्स यहाँ पर करवाई जा रही हैं टिल ट्वेल्थ तक, जहाँ पर बच्चे वोकेशनल एजुकेशन के साथ साथ अपनी जो प्रैक्टिकल नॉलेज है उसको सीख पाएँ। ठीक है, जैसे अगर मान लेते हैं कि किसी बच्चे ने यहाँ पर टूरिज्म में कोई डिप्लोमा कर लिया है या कोई कोर्स पढ़ लिया है, तो अब यहाँ पर उसको इम्प्लीमेंट भी तो करना है, वो तभी कर पाएगा जब पूरी तरीके से वो प्रैक्टिकल नॉलेज को अप्लाई करेगा, तो वहाँ पर इंटर्नशिप्स करवाए जाते हैं। ये आप ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर five three three plus four का जो फॉर्मूला जो मैंने पहले भी डिस्कस किया था, यानी कि फोकस किसके ऊपर है, प्री प्राइमरी से लेकर के यहाँ पर जो सेकेंडरी स्कूल में एजुकेशन दी जा रही है। ठीक है, यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं कि शुरुआती जो प्री स्कूल के बच्चे हैं, एक से लेकर के तीन साल तक के जो हमारे बच्चे हैं, और इसके बाद तीन से पाँच साल तक के बच्चे, फिर पाँच से आठ तक, आठ साल तक के बच्चे, आठ से दस साल तक के बच्चे, दस से बारह साल तक के बच्चे। तो इसको काफ़ी हद तक आप ध्यान में रखेंगे। जहाँ पर बुनियादी शिक्षा को एनईपी क्या कहता है कि फाउंडेशनल जो आपकी बुनियादी शिक्षा है वो बेहतर बनाने के लिए आपको नए नए जो है चीज़ों को लागू करना पड़ेगा, स्किल डेवलपमेंट को यूज़ करना पड़ेगा। जैसे आप सबको ध्यान में है कि केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका जैसे स्कूलों को खोला गया है एक एक्सपेरिमेंट्स के तौर पर, ताकि हम ये चेक कर पाएँ कि प्री प्राइमरी स्कूल में जैसे प्लेवे होता है ना, अदर जो है आपकी जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, हम कहते हैं ना कि बच्चा प्लेवे में जा रहा है, प्लेवे में बैठना सीख रहा है, पढ़ना सीख रहा है, उसका जो है मन लगना चाहिए पढ़ने के लिए। वैसे ही केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका जैसी संशोधन किए गए हैं जहाँ पर शुरुआती एज ग्रुप में बच्चा एक से लेकर के तीन साल तक के जो बच्चे होते हैं वहाँ पर जाकर के पढ़ सकते हैं और उनको वहाँ पर बैठना, किताबों के साथ जो है कहीं ना कहीं इंटरेक्ट करना, खेलना, पीयर ग्रुप में अपने सोशल इंटरेक्शंस को बढ़ाना, इसके ऊपर फोकस किया जा रहा है। आंगनवाड़ी में सब आपको पता है कि आंगनवाड़ी में बेसिकली हमारा फोकस होता है यहाँ पर छः से लेकर के चौदह साल तक के बच्चों को लेकर के, यानी एक से लेकर के आठवीं क्लास तक के बच्चों को लेकर के, जहाँ पर आंगनवाड़ी में मिड डे मील जैसी जो हमने कल डिस्कस किया था पीएम पोषण को लेकर के, वो भी व्यवस्था यहाँ पर की जाती है। तो ये आप ध्यान में रख पाएंगे। एक महत्वपूर्ण पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है, कह रहे हैं कि टीचिंग जो यहाँ पर करनी है मदर टंग की, यानी कि जो रीजनल लैंग्वेज है, पंजाब के बच्चे पंजाबी बोलेंगे, ठीक है, जो अदर स्टेट्स के बच्चे हिंदी बोलेंगे, हरियाणा में हरियाणवी बोली जाएगी, बंगाल में बंगाली बोली जाएगी। तो इस तरीके से इनका कहना है कि जो ग्रेड फाइव है, क्लास फाइव तक एटलीस्ट बच्चों को कोई भी शिक्षा अगर दी जा रही है तो उसकी मातृभाषा में या जो जो वो रीजनल लैंग्वेज जो बोल पा रहा है उसको ध्यान में रख करके वो भाषा का प्रयोग यहाँ पर करने की आवश्यकता रहेगी। आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने डिस्कस किया आपसे इन शॉर्ट NEP, और जहाँ पर मैंने कहा है कि यहाँ से सवाल बनेंगे उन पॉइंट्स को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा भारी नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है। की प्रिंसिपल्स को जान लेते हैं एमसीक्यू शुरू करने से पहले, ताकि थोड़ा सा आइडिया आपको हो जाए। ये कह रहे हैं कि भाई पॉलिसी जो 2020 वाली है उसमें कुल मिलाकर के हमने टोटल आठ प्रिंसिपल्स को डिस्कस किया। कितने प्रिंसिपल्स को? आठ प्रिंसिपल्स को। फर्स्ट प्रिंसिपल को डिस्कस करते हैं, मतलब कि आपका सिद्धांत क्या है, क्या ऑब्जेक्टिव है, किस तरीके से आप काम कर रहे हैं। तो हमने ये कहा कि NEP में जो प्रिंसिपल्स हम लागू कर रहे हैं वहां पर कंटिन्यूअस रिव्यू आना बड़ा इंपॉर्टेंट है। वही बात है ना कि आप सब कुछ कर रहे हैं लेकिन असेस नहीं कर रहे हैं। आपने पूरा साल बच्चे को भरपूर पढ़ाया लेकिन समेटिव असेसमेंट में फाइनल एग्जाम्स में बच्चा फेल हो गया। इसका मतलब क्या है कि रेगुलर असेसमेंट में आपने जो हम फॉर्मेटिव के माध्यम से या समेटिव के माध्यम से या इनिशिएटिव असेसमेंट्स करते हैं उसमें कहीं ना कहीं आपने कोताही की है और यहाँ पर बच्चे जो है सीख नहीं पाए हैं। तो सबसे पहला पॉइंट प्रिंसिपल्स में NEP में यहाँ पर बनता है। करेक्टरिस्टिक्स में ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है, असर्शन रीजन में आ सकता है, डायरेक्ट स्टेटमेंट्स में भी ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा वाला सही है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, कह रहे हैं कि respect for diversity, local context to be reflected in all curriculum, pedagogy and policy. Curriculum क्या है, आप सबको पता है कि जब हमने एनसीईआरटी वाला जो है जो लेसन कंप्लीट आपको जब मैंने डिलीवरी किया था ये लेक्चर पूरा का पूरा एनसीईआरटी का, तो हमने वहां पर करिकुलम के बारे में जाना था, पेडागॉगी के बारे में जाना था। करिकुलम क्या है, आपका जो पाठ्यक्रम है, है ना। बच्चे का विकास यहाँ पर टीचर के माध्यम से हो रहा है, लेकिन बच्चे का विकास किसी और के माध्यम से भी हो रहा है, वो है आपकी किताबें, आपका पाठ्यक्रम, क्या आपको पढ़ाया जा रहा है, है ना। आप सबको ध्यान में कि एनसीईआरटी में से भी हाल फिलहाल में काफी चैप्टर्स को डिलीट भी किया गया है, हटाया भी गया है। उसका सबसे बड़ा कारण है कि कहीं ना कहीं करिकुलम में थोड़ा सा असेस करके चीजों को रिफॉर्म करने की बात कही जा रही है। हालांकि वो कितना सही था कितना गलत था हम उस मुद्दे के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं। पॉइंट नंबर दो यहाँ पर कह रहा है कि इक्विटी मतलब भागीदारी भी तो बढ़ानी है ना लोगों की। ऐसा थोड़ी ना कि आप यहाँ पर जो है कि NEP में NEP में हम हमेशा पढ़ते आए हैं कि इंक्लूसिव ग्रोथ के ऊपर काम करना है, मतलब।
समावेशन होना बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो इक्विटी भी होनी इंपॉर्टेंट है। कैसे हो पाएगा? मैंने हमेशा ये बात बोली है कि अगर आपकी क्लास में तीस स्टूडेंट्स बैठे हैं, डजेंट मीन कि तीस स्टूडेंट्स हैं, वो तीस यहाँ पर कोई, अ, जो है डिफरेंट सोसाइटी से आ रहे हैं, डिफरेंट इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आ रहे हैं, डिफरेंट मेंटल एबिलिटी है, कॉग्निटिव एबिलिटी है, अलग अलग डाइवर्जेंस है उनके पर्सनालिटी में, बातचीत करने के तरीके में, अलग कल्चर से आ रहे हैं। लेकिन ये मुश्किल हो पाता है कि तीस के तीस बच्चों को समावेशन में कैसे बांधा जाए, एक स्ट्रीम में कैसे लेकर के आए, एक लाइन में कैसे लेकर के आए, है ना। वो कैसे हो पाएगा जब आप बच्चों की भागीदारी को बढ़ाएंगे। तीस में से मान लेते हैं दस बच्चे ऐसे हैं जो कि यहाँ पर दिव्यांग हैं या फिर यहाँ पर अपनी जो है फिजिकल एबिलिटी का, मेंटल एबिलिटी का सही ढंग से प्रयोग नहीं कर पा रहे। ऐसे में दायित्व किसका बनता है? टीचर का बनता है, जो कहाँ कहा गया है NEP 2020 में कि आपको किसी भी सिचुएशन में ऑडियो वीडियो एड्स का यूज़ करके बच्चे को क्रिएटिव तरीके से सिखा करके उसका सोशल, इकोनॉमिक, मेंटल, कॉग्निटिव जितना भी उसका अंदर एबिलिटी है, स्किल है, उसको निखारना है ताकि बच्चा जो है बेझिझक होकर के सवालों को पूछ पाए और एक स्ट्रीम में आकर के, अ, अ, रह करके सोशल इंटरेक्शन बढ़ा पाए। जब बंगाली बच्चे पंजाबियों के साथ, पंजाबी के बच्चे यहाँ पर जो है अदर कल्चर के साथ मिलेंगे तो जाहिर सी बात है कि सोशल डाइवर्सिटी हम देखने का मौका यहाँ पर बिल्कुल देख पाएंगे और उनको भी दे पाएंगे। थर्ड पॉइंट हमने कहा कि भाई कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इंपॉर्टेंट है। आपको ध्यान में है कि कल जो हमने लेक्चर डिस्कस किया था यहाँ पर, हमने यहाँ पर तिथि भोजन के बारे में बात की थी। तिथि भोजन कहाँ काम करता है? तिथि भोजन काम करता है यहाँ पर जो आंगनवाड़ी के स्कूल हैं, जहाँ पर ये इंश्योर किया जाता है कि भाई एक से लेकर के आठवीं क्लास तक के बच्चों को न्यूट्रिशन जो है, अ, फ्री दिया जाएगा, खाना फ्री दिया जाएगा, ताकि उनकी हम क्या बढ़ा पाएँ, जी ई आर बढ़ा पाए, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो बढ़ा पाएँ। तो हमने कहा कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन भी है, समय समय पर जो हमारी सोशल वर्कर टीम्स है या फिर एन जी ओज हैं या फिर फिलेंथ्रोपिस्ट हैं, जो ऐसे व्यक्ति जो कि कहीं ना कहीं सोशल एक्टिविटीज़ के तौर पर काउंट किए जाते हैं, पैशन के तौर पर काउंट करते हैं, उनका पार्टिसिपेशन भी इंपॉर्टेंट है, है ना। क्योंकि सोसाइटी क्या है, केवल स्कूलों से नहीं चल रही है, केवल फैमिली से नहीं चल रही है। यहाँ पर एन जी ओज हैं, गवर्नमेंट जो है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आपके गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स हैं, यहाँ पर ऐसे लोग हैं जो कि अपनी भागीदारी को बढ़ाना चाहते हैं। तो आपका सोसाइटी तब तक कंप्लीशन नहीं हो पाएगा जब तक कि आप सोसाइटी की भागीदारी को बेहतर तरीके से इनपुट नहीं डालेंगे, है ना। उनकी भी इंपॉर्टेंस उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी है जितना कि स्कूलों में जाकर के बच्चों का पढ़ाई लिखाई करना। गेटिंग my point? आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर चार में क्या कह रहे हैं? पॉइंट नंबर चार कह रहे हैं कि use of technology in teaching. वही हमने शुरू में भी बात की यहाँ पर इक्विटी और इंक्लूसिव एजुकेशन में कि भाई आप किसी बच्चे को बार बार ये बता रहे हैं कि देखो जो, अ, यहाँ पर, अ, आपका पेड़ होता है उसके लीव्स ग्रीन होते हैं, उसके ब्रांचेस जो हैं वो ब्राउन होती हैं, या फिर ग्लोब का जो शेप होता है उसमें ये ग्रीन कलर डिनोट करता है वाटर को, सॉरी सी को, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें आप बताते हैं। लेकिन हमने कहा कि हम बच्चे का जो स्किल डेवलपमेंट है, उसका जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है या फिर उसका जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट है, उसकी क्रिएटिविटी कैसे निकल के बाहर आएगी जब आप उसको टेक्नोलॉजी से जोड़ेंगे। Because technology आज की क्या है, नीड है। NEP क्या कहता है कि डिजिटलाइजेशन की तरफ बढ़ना बड़ा इंपॉर्टेंट है।
है ना। डिजिटलाइजेशन की तरफ बढ़ना इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर आप स्मार्ट वर्क का यूज, स्मार्ट बोर्ड का, स्मार्ट वर्क का यूज़ करते हैं। तो टेक्नोलॉजी में बच्चे जब किसी काम को करके सीखेंगे, देख करके सीखेंगे, तो उनके मेमोरी में चीज़ें बहुत लंबे टाइम तक क्या रहेंगे, एग्जिस्ट करेंगी, वहाँ पर बनती रहेंगी और बच्चे चीज़ों को कोरिलेट कर पाएंगे। हो सकता है कि कोई ऐसे दिव्यांग बच्चे हैं जो कि जिनका कि सुनने का या देखने की शक्ति बहुत बेहतर ना हो, लेकिन टीचिंग, अ, टेक्नोलॉजी के माध्यम से, टेक्नोलॉजी के माध्यम से वो अपनी जो है श्रवण शक्ति को, जो डम एंड डफ बच्चे हैं वो अपनी श्रवण शक्ति को या किसी चीज़ को क्रिएटिव जो उनका एटीट्यूड है उसको निकाल करके बाहर लाएंगे, है ना। और बहुत इंपॉर्टेंट है कि लर्निंग के दौरान जो आपका लैंग्वेज का बैरियर है वो ख़त्म होना ही चाहिए, जो कि NEP ने भी कहा है कि क्लास 5 तक के बच्चों को बहुत इंपॉर्टेंट है कि मदर टंग में यानी कि मातृभाषा में, रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाने की कंप्लीट फ्रीडम देनी चाहिए, यानी कि कोई प्रेशर नहीं है कि भाई आपको अंग्रेजी भाषा आनी चाहिए। पहले बच्चा अपने मातृभाषा में, रीजनल लैंग्वेज में पहले ठीक से सीख ले, देख ले कि कैसे किस तरीके से वो काम कर रहा है, चीज़ें पढ़ पा रहा है, समझ पा रहा है। उसके बाद जितना बेहतर वो अपने रीजनल लैंग्वेज, अ, को जो है ग्रिप करेगा, पकड़ेगा, उतना ज़्यादा वो किसी अदर लैंग्वेज को भी वहाँ पर ग्रिप कर पाएगा। फिर हमने यहाँ पर पॉइंट नंबर 5 में जाना क्या, पॉइंट नंबर 5 आप देख पा रहे होंगे, इन्होंने कहा है कि भाई एम्फोसाइज किसके ऊपर करनी है आपकी, अंडरस्टैंडिंग के ऊपर। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ जिनको नहीं दिख रहा है पीछे से, हालांकि आप पीडीएफ में भी पढ़ पाएंगे। तो अंडरस्टैंडिंग और साथ में रोट लर्निंग को क्या बोला है, tata bye bye, rote learning नहीं करवानी है आपको, कंप्लीटली अंडरस्टैंड करवाना बच्चे को कॉन्सेप्ट्स। हमने क्योंकि NEP में क्या बोला है, फाउंडेशनल जो बच्चे का एजुकेशन है, जो 5 3 3, अ, प्लस 4 के फॉर्मूले में यहाँ पर आ रहा है, वहां पर बच्चे की अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप हो पाएगी जब आप उसका मानसिक विकास करने का मौका देंगे, है ना। अभी यहाँ पर कोई आठ, मान लो छठी क्लास का बच्चा है और यहाँ पर अभी भी वो ये सीख पा रहा है कि 4 मल्टीप्लाई 4 is equal to 16 होता है, तब तो ये दुखद है। और हम ये जान पाएंगे कि भाई इससे पहले क्लास 5 तक का जो बच्चा पढ़ करके आया है, जहां पर हमने फोकस किसके ऊपर किया है, फाउंडेशनल लर्निंग के ऊपर, है ना, बेसिक एजुकेशन के ऊपर। तो काफ़ी दुखद हो पाएगा ये कह पाना कि बच्चे की 1 से लेकर के 5वीं तक की जो ग्रोथ हुई है, मेंटल एबिलिटी हुई है, वो ठीक से नहीं हो पाई है। तो फोकस किसके ऊपर करना है, कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, अंडरस्टैंड करवाना और बच्चे को मौका देना क्रिएटिव तरीके से सीखने का। ठीक है, पॉइंट नंबर 6 क्या कह रहा है, पॉइंट नंबर 6 कहता है कि भाई यूनिक कैपेबिलिटीज रिकॉग्नाइज करने की बात, अ, करना बहुत आवश्यक है। क्यों? देखिए 30 क्लास में अगर बच्चे बैठे हैं, डजेंट मीन कि 30 के 30 बच्चे यहाँ पर एक्सीलेंट परफॉर्म करते हों, है ना। हो सकता है कि 30 में से 10 बच्चे एवरेज हों, 10 बच्चे एक्सीलेंट हो, 10 बच्चे यहाँ पर डिबेट बहुत अच्छा करते हो लेकिन पढ़ाई लिखाई में उनका मन नहीं करता हो। तो यहाँ पर आपको यूनिक कैपेबिलिटीज़ को पहचानना है। हालांकि मोटिवेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पढ़ाई के बिना तो काम चलेगा नहीं आपका, राइट, तो उसको तो आप छोड़ नहीं सकते। लेकिन उसके साथ साथ बच्चे के अंदर कौन से ऐसे यूनिक कैपेबिलिटीज़ हैं जिसके माध्यम से वो किसी भी चीज़ को और बेहतर तरीके से समझा पा रहा है और एक अलग नाम उसका बन रहा है।
जैसे कई बच्चे स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे होते हैं, डिबेट में, डिक्लेमेशन में, पेंटिंग में बहुत अच्छे होते हैं, सिंगिंग में बहुत अच्छे होते हैं, बट डजेंट मीन कि वो एकेडमिक्स में भी बहुत अच्छे हों, है ना। लेकिन हमारा काम क्या है, एनईपी कहता है कि दोनों को बैलेंस करना है कि अगर कोई बच्चा एकेडमिक्स में बहुत अच्छा है, डजेंट मीन कि वो सिर्फ यहाँ पर जो है किताबी कीड़ा बन करके रह जाए, उसको वहाँ से निकाल करके बाकी एक्टिविटीज़ में रिकॉग्नाइज करवाना, डालना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ताकि बच्चा नई चीज़ों को सीख पाए और वहाँ पर एक बैलेंस, समन्वय बना पाए, जहाँ पर किसी भी तरीके का उसको जो है प्रॉब्लम या फिर सिचुएशन टैकल करने में उसको सहायता हो, क्योंकि वो सीखेगा, जितना वो जुड़ता चला जाएगा हर चीज़ से उतना वो सीखता चला जाएगा। पॉइंट नंबर सेवन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कह रहे हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिएटिव, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्रिटिकल थिंकिंग काफ़ी सकारात्मक पॉजिटिव शब्द है, सवाल हमेशा यहाँ से बनता है। क्रिटिकल थिंकिंग कह रहे हैं कि क्रिएटिविटी बूस्ट करनी है। वही बात है कि भाई क्रिएटिव तरीके से सोचे। अगर यहाँ पर क्लास टू या थ्री में पढ़ने वाला बच्चा अगर ये जान पाता है कि सोलह मल्टीप्लाई सोलह कितना होता है, है ना, तो आप ये देख पाएंगे कि बच्चे के जब मेंटल एबिलिटी इतनी स्ट्रांग है कि वो क्लास टू और थर्ड में यहाँ पर ट्वेंटी तक के टेबल्स को जो है लर्न कर पा रहा है, उसकी, उसका माइंडसेट बड़ा शार्प है, बहुत अच्छे से सीखता है चीज़ों को। तो जाहिर सी बात है कि जब आप लॉजिकल चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो उसका माइंड और शार्प तरीके से वहाँ पर परफॉर्म करेगा और निर्णय लेने की शक्ति बढ़ेगी। जितना बच्चा क्रिटिकल तरीके से सोचेगा उतना ज़्यादा, हालांकि क्रिटिकल थिंकिंग काफ़ी हद तक सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी में काम आता है, बट यहाँ पर क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप भी करना है ना। आपने जब बीज ही नहीं बोआ किसी चीज़ का क्रिटिकल थिंकिंग को लेकर के, तो हम कैसे कह सकते हैं कि वो इनोवेशन में या फिर अपने फैसलों को लेने में सक्षम रहेगा, राइट। तो कंटिन्यूअस रिव्यू पॉइंट नंबर आठ क्या कह रहा है? कंटिन्यूअस रिव्यू आपसे ये कह रहा है कि किस तरीके से आप यहाँ पर बिल्ड कर सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं रिसर्च को, रेगुलर असेसमेंट को। वही बात है कि आपने जो सात पॉइंट पढ़े, हमने पढ़ा diversity important point number one में, हमने इक्विटी इंक्लूजन के बारे में पढ़ा, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के बारे में पढ़ा, एम्फसाइज कॉन्सेप्ट्स अंडरस्टैंडिंग, फिर हमने ये जाना कि भाई टॉपिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूनिक कैपेबिलिटीज़ को चेक करना, जानना, रिकॉग्नाइज करना, क्रिटिकल थिंकिंग इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें ठीक हैं, किसके लिए? होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए, ताकि बच्चे का पूर्ण कंप्लीट विकास हो पाए। लेकिन आपने ये सारे काम किए, लेकिन आपने एक काम सबसे इंपॉर्टेंट वाला मिस कर दिया, वो कर दिया आपने असेस करना किसी चीज़ को लेकर के, मापन जो है आपका मेजरमेंट आपने बंद कर दिया, आपने चेक नहीं किया कि जो है कि दो महीने में बच्चे की परफॉर्मेंस कहाँ गई है। अगर बच्चा स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा है तो दो महीने बाद वो वॉलीबॉल या फुटबॉल खेलने में कितना आप खुद को रिफॉर्म कर पाया है। इसका मतलब क्या है कि कंटिन्यूस रिव्यू करते रहना बड़ा इंपॉर्टेंट है। कंटिन्यूस रिव्यू उतना ही ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है जितना ज़्यादा किसी भी बच्चे के मेंटल, इमोशनल या फिर फिजिकल डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान देना, क्योंकि सारी चीज़ें बेकार हैं अगर आप बच्चे के का जो कंटिन्यूस रिव्यू ही नहीं ले पा रहे हैं कि बच्चा किस सिचुएशन में है, क्या फील करता है, उसका इमोशनल बैलेंस है कि नहीं, जो हमने कल सी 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 में डिस्कस किया था, और असेस कर पाए आपको इसके माध्यम से, प्लेवे के माध्यम से, डिस्कवरी मेथड के माध्यम से, प्रोजेक्टिव मेथड के माध्यम से कि हमने जो पढ़ाया चार महीने में, पाँच महीने में या फिर दो हफ़्ते में, चार दिन में, वैसे में बच्चे का कितना यहाँ पर डेवलपमेंट हो पाया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चा क्लास में हाँ जी हाँ जी करता रहता है, लेकिन क्लासरूम में उसके बाद उसकी जो परफॉर्मेंस है वो निकल करके बाहर नहीं आई है, ठीक है। असेस करेंगे पर्सनालिटी को कि कहीं बच्चा बहुत शाई तो नहीं है, उसके अंदर टैलेंट बहुत ज़्यादा लेकिन निकल के बाहर नहीं आता। तो जब तक टीचर उसको असेस नहीं करेगा, चाहे उसका साइकोलॉजी हो, मेंटल एबिलिटी, कॉग्निटिव हो, फिजिकल हो, उसका जो इमोशनल हो, मॉरल हो, अगर आप उसको असेस नहीं कर रहे हैं तो बच्चे की पर्सनालिटी लैक कर जाएगी, आप उसको बहुत बेहतर विद्यार्थी नहीं बना पाएँगे, ठीक है। तो ये आपने जाना की प्रिंसिपल्स। हालाँकि मैंने देखिए पूरी भी डिस्कशन कर लिया NEP 2020 के ऊपर, लेकिन इन शॉर्ट आपको इसलिए यहाँ से बताया है क्योंकि यहाँ से सवाल डायरेक्टली आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने बात कर ली है आपसे, ठीक है, वही वाले पॉइंट्स है जो अभी भी मैंने डिस्कस किए हैं आपसे। तो आपको यहाँ पर जिनको थोड़ा सा दिक्कत आ रही थी देखने में, वो दोबारा से इन पॉइंट्स को देख पाएंगे, ठीक है। पेडागॉगी करिकुलम डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पर। Equity, inclusion, community participation important है, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी। अब सवाल बनेंगे कहाँ से स्लाइड में, मैं ये बता देती हूँ। सवाल आपका बनेगा करिकुलम से, स्टार मार्क कर रही हूँ, इंक्लूसिव एजुकेशन से स्टार मार्क कर रही हूँ, पार्टिसिपेशन कम्युनिटी से आ, सवाल कम बनते हैं, ठीक है, इतने सवाल नहीं बनेंगे। टेक्नोलॉजी से सवाल खूब बनेंगे, आपके जोड़ करके सवाल आपसे पूछेंगे। दिव्यांग विद्यार्थियों के ऊपर खास तौर पर ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपका रोट लर्निंग से सवाल बनेगा, नेगेटिवली या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स पे के ऊपर, आदर्श रीजन के ऊपर सवाल बनेगा। यूनिक कैपेबिलिटीज़ के ऊपर सवाल नहीं बनेगा। क्रिटिकल थिंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से बनेगा। कंटिन्यूअस रिव्यू में, असेसमेंट में आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट से सवाल बनेगा। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपने NEP के NEP के बारे में सिर्फ मैं नहीं कह रही हूँ, पूरा टीचिंग एप्टीट्यूड अगर मैं चेक कर लूँ तो वहाँ से एक ऐसे ही इकलौते सेक्शन है जहाँ से सवाल हमेशा आपसे पूछे ही पूछे जाएंगे, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। आप देख पा रहे होंगे, कह रहे हैं कि understand the chairship chairmanship of whom committee for evaluation of the new education policy submitted report in May 2016। ठीक है, सबमिट कब हुई है? 2016 में। कई बार सवालों से भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। सबमिट कब हुई है? मई 2016 में। लागू कब हुई है? 2022 में, सॉरी 20 में, माफ कीजिए 2020 में। मई 2016 में नई शिक्षा नीति के विकास हेतु समिति ने किसकी ओहो अध्यक्षता में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? ठीक है, टी एस आर सुब्रमण्यम जी अब ये नहीं रहे इस दुनिया में, कस्तूरी रंगन साहब जी हैं, रीना रे हैं, या फिर यहाँ पर दोत्रे साहब हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही है आपका, यहाँ मैं लिख भी देती हूँ, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, यहाँ पर राइट ऑप्शन आपका रहेगा। एक्सप्लेनेशन आप पढ़ पाएंगे। कह रहे हैं कि भाई स्वर्गीय जो यहाँ पर श्री टी एस आर की अध्यक्षता में, ओके ठीक है ठीक है।
इन्होंने सबमिशन की बात की है, ठीक है। मुझे लगा कस्तूरी रंगन साहब की, देखिए यहाँ पर रंगन साहब ने ड्राफ्ट बनाया है, मैं बता देती हूँ आपको, ड्राफ्ट का लग रहा था यहाँ पर, ठीक है। अगर आपसे ये पूछे कि NEP का ड्राफ्ट किसने बनाया है, तो ये ड्राफ्ट बनाया है कस्तूरी रंगन जी ने, ठीक है। यानी कि ड्राफ्ट में क्या क्या आपको ऐड ऑन करना है। अगर आपसे कमेटी फॉर इवैल्यूएशन पूछता है कि किसने इसको चेक किया, इवैल्यूएट किया, तो यहाँ पर सुब्रमण्यम साहब जी ने किया था। तो आंसर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ओके। हालांकि सुब्रमण्यम साहब से सवाल आपसे नहीं पूछेगा, सवाल जो भी पूछेगा वो कस्तूरी रंगन साहब से सवाल आपसे पूछेगा, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन रंगन, या तो पूछेगा कि अध्यक्ष कौन थे जो उन्होंने कार्यभार भी संभाला था NEP का, कस्तूरी रंगन साहब जी ने एज अ अध्यक्ष के तौर पर भी यहाँ पर NEP का कार्यभार भी संभाला था और ड्राफ्ट भी तैयार किया था। तो ये सवाल यहाँ से बनेगा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। हालांकि इसका जवाब ए है, cabinet secretary committee for evaluation, जो नई शिक्षा नीति आपकी आई थी, सबमिट कब हुई थी 2016 में, और उसके बाद some inputs for the draft, ये ड्राफ्ट किसने बनाया, कस्तूरी रंगन साहब ने। तो 2016 में जो ड्राफ्ट बना था उस ड्राफ्ट में कुछ इनपुट्स डाले गए कि भाई ये चीज़ें भी ऐड करो उसमें, उसके बाद इसको फाइनली 2020 में आकर के लागू कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दो आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि NEP जो 2020 है, वर्तमान में टेन प्लस टू सिस्टम की जो हम बात कर रहे हैं, five three three plus four के फॉर्मूले को लेकर के, इसने रिप्लेस किया है नए करिकुलर स्ट्रक्चर को लेकर के। वो क्या स्ट्रक्चर है, करिकुलर स्ट्रक्चर, हमने यही जाना ना, हमने प्री प्राइमरी, फिर प्राइमरी, फिर हमने कहा कि यहाँ पर जो सेकेंडरी सेक्शन है आपका, फिर है सीनियर सेकेंडरी को। तो कुल मिलाकर के हमने यहाँ पर चार भागों में इसको बांटा है। तो कह रहे हैं कि यहाँ पर पाठ्य चर्चा जो संरचना द्वारा प्रस्थित किया गया है, प्रस्थापित किया गया है, वो कौन सी है, है ना। तो कौन सी हो जाएगी यहाँ पर, बी ऑप्शन सही है, ठीक है। Five three three plus four, foundational learning की हम बात करते हैं शुरुआती दिनों में, पहले पाँच साल बच्चे का फाउंडेशन जो है काफ़ी बेहतर बनाने की बात यहाँ पर की जा रही है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये आप देख पा रहे होंगे NEP 2020 में करंट दो हज़ार, सॉरी टेन प्लस टू सिस्टम में यहाँ पर क्या कह रहे हैं, by a new five three three plus curricular structure को ऐड करने की बात की जा रही है। तो क्या कह रहे हैं ये, तीन से लेकर के आठ तक, आठ से लेकर के ग्यारह, ग्यारह से लेकर के चौदह और चौदह से लेकर के अठारह साल तक का मैं लिख देती हूँ यहाँ पर five three three plus four, ठीक है। ये इन्होंने कहा है। तो पहले पाँच साल तक कौन से बच्चे हैं, तीन से आठ, फिर तीन साल तक कौन से बच्चे पढ़ेंगे, आठ से ग्यारह, तीन साल तक अगले जो तीन वर्ष आपका आने वाला है वहां पर हमने ग्यारह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को और चौथे वर्ष में चौदह से लेकर के अठारह साल तक के बच्चों की बात यहाँ पर की गई है, जो बच्चे टेन प्लस टू की हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, ये आप ध्यान में रखेंगे, ओके। इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछेगा, इतना इसको ध्यान में रखिएगा।
सवाल नंबर तीन आपसे पूछा गया है, कह रहे हैं कि 2020 में जो NEP आपकी आई उसमें teacher will be able to teach lesson in mother tongue of original language up to grade what. ये शुरू में मैंने डिस्कस कर लिया है, जाहिर सी बात है कि इसका जवाब है ग्रेड फाइव, ठीक है, ये आप देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। ग्रेड फाइव क्लास पाँच तक के हम बच्चों को यहाँ पर रीजनल लैंग्वेज में और उनका जो मदर टंग है उसमें जो है शिक्षा देने की बात कही जा रही है ताकि वो बेहतर और सीख पाएँ, ठीक है। क्वालिटी अगर पूछे कि क्यों, तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि क्वालिटी एजुकेशन ग्रैप्स कर पाएँ और लर्निंग पावर को जो है अपने अंदर एनहांस कर पाएँ। सवाल नंबर चार देख लेते हैं। कह रहे हैं कि कौन सी मिनिमम डिग्री QUALIFICATION की है टीचिंग के लिए जो चार साल इंटीग्रेटेड बीएड आपकी कर दी गई है, किस वर्ष तक, यानी कि किस वर्ष तक यहाँ पर शिक्षण के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्षीय एकीकृत बीएड होगी, यानी ये सवाल आपसे पूछा गया था केवीएस के पेपर में, ठीक है। ये भी पूछा गया था फाइव थ्री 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 वाला, ये भी आया था पेपर में सवाल केवीएस के, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। ओके ओके, तो ये कह रहे हैं कि न्यूनतम डिग्री योग्यता जो है चार वर्ष की कब तक यहाँ पर पूरी हो, जो है लागू की जाएगी, फोर ईयर बीएड प्रोग्राम जो हम चलाने वाले हैं। तो जाहिर सी बात है कि हम यहाँ पर डी ऑप्शन की बात करें, 2030 तक यहाँ पर इस प्रोग्राम को चलाने की बात कही जा रही है, जहाँ पर बीएड आपका चार साल का हो जाएगा, किस पॉलिसी के अंडर, 2020 के अंडर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पाँच क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि who among the following was the chairman of a new newly constituted drafting NEP 2020 in June 2017, यानी कि 2017 में नवगठित मसौदा NEP में, ठीक है, यहाँ पर 2020 के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे, इसके ऊपर मैं चर्चा कर चुकी हूँ, आप सबको ध्यान में भी होगा। कस्तूरी रंगन साहब जी इसके अध्यक्ष भी थे और इसके ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर भी थे, इतना आपको पता होना चाहिए। सुब्रमण्यम साहब जी ने इसको इवेलुएट किया था कि भाई जो ये ड्राफ्ट बनाया गया है उसका मूल्यांकन करके उन्होंने बताया कि इसमें और क्या कुछ ऐड किया जा सकता है। तो मूल्यांकन इवेल्युएशन यहाँ पर रंगन साहब ने किया था, सॉरी सुब्रमण्यम साहब जी ने किया था, और यहाँ पर रंगन साहब ने अध्यक्षता की थी NEP 2020 की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये आप देख भी पा रहे होंगे। Was constituted in June 2017, chairmanship कौन थे तब, कस्तूरी रंगन साहब थे। और 2019 में ड्राफ्ट तैयार हो गया था और डेवलप कर दिया गया था ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री द्वारा इकतीस मई 2019 तक कि भाई हम नेक्स्ट ईयर तक इसको लागू कर देंगे। अब जो आपकी NEP 2020 बनी है इसको ध्यान से सुन लीजिएगा, इसको बनाया है एमएचआरडी ने, ठीक है। तब निशंक जी हमारे यहाँ पर कौन थे, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में थे, यानी कि यहाँ पर शिक्षा मंत्री थे। अब यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन बाद में बदल करके बन गया एम एच आर डी बाद में बदल करके बन गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन सिर्फ, ठीक है, 2020 के बाद से। और यहाँ पर अब हमारे वर्तमान में जो शिक्षा मंत्री हैं वो हैं यहाँ पर धर्मेंद्र प्रधान जी। इतना आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे ये पूछता है कि भाई NEP 2020 के समय एमएचआरडी में शिक्षा मंत्री कौन था या फिर एमएचआरडी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन थी या किसके द्वारा लागू की गई, तो दोनों में से एक ही ऑप्शन पेपर में आएगा, या तो एमएचआरडी या तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। ऑप्शंस और संभावना वैसे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का ही रहेगा ज़्यादा, तो ध्यान में रखिएगा इस चीज़ को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं स्टार मार्क कर रही हूँ उसके ऊपर, ये सवाल ज़रूर आएगा पेपर में। मस्ट परसेंटेज केवीएस में भी आपका पेपर आया था, यूजीसी नेट का जो पेपर अभी हाल फिलहाल में हुआ है आपका, उसमें भी ये पेपर 2023 में पूछा गया है। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कह रहे हैं कि जो परसेंटेज है किसकी, जीईआर की, एनरोलमेंट रेशियो, इतना ध्यान रखिएगा किसकी, बॉयज़ एंड गर्ल्स की, या फिर शिक्षा के प्रति जो हम यहाँ पर बात करते हैं बच्चों की अगर एनरोलमेंट की बात करें, ध्यान रहे हाई स्कूल की जब बात करेंगे आपसे हाई स्कूल की, तो कितनी आएगी यहाँ पर, कितनी आएगी, 50%। ठीक है, मैंने यही आपको कहा, ध्यान से सुन लीजिए, सवाल इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे जीईआर का रेशियो पूछता है कहाँ, हायर एजुकेशन में, ये बच्चे जो ग्रेजुएट हैं, मास्टर्स कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, उनके लिए यहाँ पर हमें 50% तक का जीईआर जो है जीईआर अचीव करना है, 50% तक। कब तक करना है, यहाँ पर देखिए 2035 तक, 2000 यहाँ लिख देती हूँ, 2035 तक हमें हायर एजुकेशन में ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अचीव करना है। ठीक है, मैं आपको ये भी बता दूं कि जीईआर अचीव करने वाला यहाँ पर केरला जो है पहला स्टेट बन गया है जहाँ पर सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा लड़कियों की है जीईआर एनरोलमेंट में। ओके, और यहाँ पर सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाता है कि NEP सबसे पहले लागू कहाँ किया गया, तो तमिलनाडु में सबसे पहले लागू किया गया था, इतना भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछे स्कूल एजुकेशन में, क्योंकि भाई आप टीचर बनने जा रहे हैं तो स्कूल की ही बात करेंगे, तो स्कूलों में हमने कहा कि 100% जीईआर हमें अचीव करना है। ठीक है, 100% जीईआर हमें अचीव करना है। जैसे मैंने शुरू में आपसे ये डिस्कशन किया था, ये देखिए, अगर आपको मिस कर दिया है अगर आपने, यहाँ पर देखिए स्कूलों में हमने कहा कि 2035 तक, ये रहा सौ प्रतिशत दो हज़ार तीस तक हमें अचीव करना है। हायर एजुकेशन में 35 तक, स्कूलों में 30 तक, आने वाला जो हमारा आगामी 2030 है। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट है सवाल, मैं दोबारा बार आपसे कह रही हूँ। ठीक है जी, तो 2035 तक हायर एजुकेशन में जीआर अचीव करना है, कितना, 50%, और स्कूलों में 2030 तक।
ठीक है, यानी सात साल बाद हमें ये इंश्योर करना है कि सौ प्रतिशत बच्चे, कोई भी ऐसा बच्चा ना हो जो कि घर बैठे सबके सब बच्चे स्कूल जाएँ। आगे बात करते हैं सवाल नंबर सात को लेकर के। कह रहे हैं कि NEP 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा में एक मजबूत अनुसंधान संस्कृति को बढ़ावा देने, यानी किसका, रिसर्च कल्चर की बात हो रही है, है ना, बढ़ावा भी देंगे क्योंकि हमारा क्या प्रोपेगेंडा है कि हायर एजुकेशन को 2035 तक हमें यहाँ पर 50% अचीव करना है जीईआरए, है ना। तो उसमें क्या इंपॉर्टेंट है, रिसर्च इंपॉर्टेंट है। हायर एजुकेशन में जो बच्चे रिसर्च कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, मास्टर्स में है, थीसिस लिख रहे हैं, वो सारे के सारे ये कह रहे हैं कि ये जो बिल्डिंग बनी है आपकी, कल्चर बिल्ड करेंगे हम रिसर्च में, उसका योगदान किसको जाएगा, एनसीएफ को यानी नेशनल कमीशन फाउंडेशन को, एचसीई को, हायर कमीशन फंक्शंस को, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को, एनआरएफ को, या फिर नन ऑफ the above को। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा जो कहता है कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन। भाई यहाँ पर नेशनल कमीशन का काम क्या है, तो वो नेशनल लेवल पे करेगा। हायर कमीशन क्या करेगा, यहाँ पर चेक करेगा कि कितनी जीआर आपने अचीव की, लेकिन रिसर्च का यहाँ पर कौन ध्यान रखेगा, नेशनल रिसर्च आपका फाउंडेशन। ठीक है, ओके, इसको काट दे रही हूँ, ये गलत लिख गया है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। सी सही है आपका, है ना। रिसर्च एनआरएफ के नाम से भी इसको जानते हैं, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन ने क्रिएट की एक ऐसी एपेक्स बॉडी क्रिएट की है जो कि हमेशा ये असेस करेगी, चेक करेगी कि जो भी बच्चे रिसर्च कर रहे हैं उनका कल्चरल बिल्डअप हो रहा है कि नहीं, कितनी कैपेसिटी है हायर एजुकेशन में, कितना और करने की आवश्यकता रहेगी। ठीक है, तो इतना आप ध्यान में रखेंगे तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ये रहा। आगे बढ़ते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन था हमारा, यहाँ पर एट कर लीजिए। ठीक है, सवाल नंबर एट को देखेंगे। कह रहे हैं कि the aim of a national education policy 2020, किसकी बात हो रही है, एम की बात हो रही है। इंक्रीज क्या करना है, gross enrolment ratio in higher education by thirty twenty thirty five, कितना होगा, फिफ्टी परसेंट। अगर यही आपसे स्कूल में पूछता, स्कूल एजुकेशन में, तो आप बोलते सौ प्रतिशत तक। कब तक, 2030 तक। बीएड कब तक हमें यहाँ पर फोर ईयर इंटीग्रेटेड करनी है, 2030 तक। ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे फिफ्टी परसेंट की हम यहाँ पर बात करें, ऑप्शन नंबर थ्री सही था। एम क्या है, NEP 2020 का प्रपोज करना है जीईआरई को 2035 तक। और आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर एनरोलमेंट जो है आपका हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस करेंगे और टू ट्वेंटी थर्टी फाइव तक हमारी कोशिश है कि एक ब्रॉडर ग्लोबल जो है एक ऐसा सिनेरियो हम एक्सपैंड कर पाएँ जहाँ पर जो हमारा राइट टू एजुकेशन है 2009 के मुताबिक ये तय किया गया कि भाई हम यहाँ पर।
बच्चों को जो है फ्री एजुकेशन देंगे टिल क्लास एट तक। वहाँ पर बच्चों को राइट टू एजुकेशन में तीन साल से लेकर के, यानी कि प्री प्राइमरी से लेकर के सेकेंडरी तक अट्ठारह साल तक की जो शिक्षा देनी है वो कम्प्लीटली फ्री देनी है, ये एम है। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे हिंदी में कि 18 और दूसरों के बीच उच्च शिक्षा के प्रमुख सुधार की यहाँ पर बात की जा रही है। किसमें? हायर एजुकेशन में। कब तक? पैंतीस तक। ओके, फिर इन्होंने ये भी कहा कि पुनर्गठित करने की परिकल्पना भी की गई है अनुसंधानों में। 2020 तक के लिए आपके लिए छात्र केंद्रित बनाने, महत्वपूर्ण सोच को बढ़ावा देने, यानी थॉट प्रोसेसिंग को और ज़्यादा बेहतर बनाने की बात कही गई है। और यहाँ पर कह रहे हैं कि 2035 तक उच्च शिक्षा में जीआरई मिलाकर के आपका 50 परसेंट तक बढ़ाने का उद्देश्य दिया गया है, ताकि आधुनिक तरीके से, इंक्लूसिव तरीके से क्वालिटी एजुकेशन, ये पॉइंट मैं यहाँ पर मार्क कर देती हूँ, यहाँ से सवाल बनेगा आपका। मेकिंग it more modern मतलब टेक्नोलॉजी का यूज़, इंक्लूसिवनेस यानी कि समावेशन की बात हो रही है, क्वालिटी ओरिएंटेड भी तो इंपॉर्टेंट है ना, यानी कि क्वालिटी के ऊपर भी तो काम करेंगे करेंगे अब नहीं तो कैसे काम चलेगा फिर, क्वालिटी भी इंपॉर्टेंट है, है ना, क्वांटिटी के ऊपर फोकस नहीं करना, लर्निंग बाय डूइंग के ऊपर फोकस करना है। आगे देखते हैं, ये मैंने बता दिया आपको। सवाल नंबर नौ क्या कह रहा है, नौ सवाल नंबर ये कह रहा है आपसे कि कंटेम्प्रेरी जो पॉलिसीज हैं आपकी, यानी जो यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में समसामयिक नीतियां हमारे सामने हैं, वो किस बात के ऊपर जोर देती है, है ना, कंडीशनिंग के ऊपर, है ना, पैसिव इमिटेशन, ये तो पॉजिटिव शब्द ही नहीं है तो वैसे भी हट जाएगा यहाँ पर। लेकिन ध्यान रहे हम किसकी बात करें, कंटेम्प्रेरी पॉलिसीज की बात कर रहे हैं। कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है जो चीज़ें साथ में चल रही हैं, जैसे हम बोलते कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड है, मॉडर्न मॉडर्निटी भी है यहाँ पर, ठीक है, ऐसे लोग भी हैं जो कि पूरी तरीके से कहीं ना कहीं कल्चर को जो है फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है। डिस्कवरी एंड एक्सप्लोरेशन की हम बात करते हैं, काफ़ी पॉजिटिव शब्द है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। तो आप देखिए कि इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा फोर, डिस्कवरी एंड एक्सप्लोर करना, यानी आपने बच्चे को कंडीशनिंग कर दी कि भाई two plus two is equal to four होता है, लेकिन कभी डिस्कवरी मेथड से सिखाया नहीं कि बच्चा खुद से करके लेकर के आए, फोर का टेबल लिख करके आए, फोर का यहाँ पर काउंटिंग लिख करके आए, तो क्या है, एक्सप्लोर करना तो इंपॉर्टेंट है ना, नहीं तो फिर क्या फायदा उसका, राइट। तो कंडीशनिंग नहीं है, पैसिव इमिटेशन नहीं है कि भाई बिना मन के पढ़ाई कर रहे हैं, ये भी नेगेटिव है, दोनों हट जाएंगे। डायरेक्ट इंटरेक्शन जैसा कुछ होता नहीं है, टीचर का काम है डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से इंटरेक्शन करना और डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से इंस्ट्रक्शंस का देना, not direct instruction तरीके से यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस देने की बात यहाँ पर हो, होनी चाहिए, ठीक है, ओके। तो इन्होंने लिखा भी है यहाँ पर, मैं पढ़ भी देती हूँ आपके लिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और इसी तरह के आधुनिक शिक्षा दृष्टिकोण सक्रिय और एक्सपीरियंसेस के बारे में बात कर रही है। यहाँ पर देखिए जहाँ से सवाल बन सकते हैं मैं बताती हुई आगे बढ़ूँगी। मॉडर्न जो आपका एजुकेशन अप्रोच है, मॉडर्न जो एजुकेशन अप्रोच है, एम्फोसाइज किसके ऊपर करता है? एक्टिव और एक्सपीरियंशियल लर्निंग के ऊपर। जो आपका एक्सपीरियंशियल एक्टिव मतलब जब हम साइंटिफिक नॉलेज की बात करते हैं और हम ट्रुथ नॉलेज की बात करते हैं, जहाँ पर आपका आउटकम निकल के बाहर आए। एक्सपेरिमेंट्स आप लैब में कैसे करते हैं? ऐसे ही करते हैं ना आप एक्सपेरिमेंट्स में लैब, जब किसी भी तरीके से आप अपने एक्सपीरियंसेस को चेक करते हैं कि यहाँ पर कितना आप सीख पा रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप लेबोरेटरी में पहली बार टेस्ट करने गए, पहली बार में आपके टेस्ट पास हो गए, है ना। आप एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, ऑब्जर्वेशंस बनाते हैं, हाइपोथेसिस लिखते हैं, बिल्कुल वैसे ही। तो कहते हैं कि इनकरेज करना क्या इंपॉर्टेंट है, डिस्कवरी करना है, एक्सप्लोर करना है, कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम करना है। जो एनईपी भी कहता है कि भाई बुनियादी शिक्षा के ऊपर तो काम करोगे ही करोगे ना, तो कैसे संभव हो पाएगा सीखना आपका। की पॉइंट्स क्या है? Discovery and exploration. Discovery method से, एक्सप्लोरेशन से, क्रिएटिविटी से सवाल आएगा ही आएगा, दोबारा बता रही हूँ आपको। अप्रोच क्या है? इनकरेज करना किसी चीज को लेकर के, डिस्कवर करना किसको, कॉन्सेप्ट्स को लेकर के, कोलेबरेट करना, जोड़ना है आपस में, बच्चे जो है जोड़ करके किसी चीज को सीखें। फोर प्लस फोर कितना होता है, टू प्लस टू अगर आपने बता दिया तो बच्चे फिर फोर में टू प्लस करके देखें, इस तरीके से लाइवलीनेस तरीके से सीखें। प्रमोट क्या करना है, हैंड ऑन एक्सपीरियंसेस को, learning by doing, again very positive word, और we can say the sentence also. Hands experience, बच्चे किसी चीज को बना करके सीख रहे हैं प्ले वे मेथड्स के थ्रू, जो है ब्लॉक्स आपस में जोड़ रहे हैं, पेड़ों को गिन रहे हैं, गमले में जो है पौधा लगा रहे हैं। क्रिएटिव थिंकिंग, जब बच्चे ये जानेंगे कि भाई छोटा सा जो पेड़ है, माफ कीजिए जो पौधा है, वो पेड़ कैसे बनता है, with the help of the ultimately different different जो हमारे अचीवमेंट्स हैं, जैसे काम होता है क्रिटिकल थिंकिंग को लेकर के, कि बच्चे न्यूमरस तरीके से सोच पाते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल का मतलब क्या है यहाँ पर? प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल का मतलब है कि बच्चे खुद से समाधान ढूंढे। पौधा अगर सूख रहा है तो बच्चे जाने कि भाई उसको पानी देना क्यों इंपॉर्टेंट है, है ना, उसको क्यों यहाँ पर धूप में रखना इंपॉर्टेंट है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो वो कैसे सीखेंगे? When the student start to do something with learning by doing. Encouragement तो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है ही। आप जब इंकरेजमेंट दे रहे हैं बच्चों को, यहाँ पर सिखा रहे हैं कि आपके लिए क्या आवश्यक है, मोटिवेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपने बच्चे को, बेशक उसका परफॉर्मेंस खराब है, लेकिन आपको बार बार उसको याद कराना है और समझाना है कि तुम्हारे लिए चीज़ जो है पॉसिबल हो सकती है, तुम और अच्छे से कर सकते हो। ये सारी चीज़ें जो आप ध्यान में रखेंगे। आगे पॉइंट देखिए, इन्होंने लिखा है more likely to develop the deeper understanding, but how deep understanding कैसे होगी? When the student start to correlate the things, when the student try to do you know solve the problems, कि खुद से करके सीखे, बच्चे जितना खुद से सीख पाए, मेक देम फ्री। जो रूसो भी कहते हैं कि भाई सोशल इंटरेक्शन से बच्चे सीख रहे हैं तो उनको क्लासरूम में कंप्लीटली फ्री कर दो, ठीक है, ताकि वो अच्छे से सीख पाए। मीनिंगफुल वे क्या है, जितना ज़्यादा सब्जेक्ट मैटर उनको रिटेन होगा, कॉन्सेप्ट जितना बेहतर होगा, जितना अच्छा उनका ऑब्जेक्टिविटी होगा, जितना अच्छा वो कॉन्सेप्ट्स को जोड़ पाएँगे, टू प्लस टू से लेकर के मल्टीप्लिकेशन से लेकर के स्क्वायर रूट्स को निकाल पाएँगे, वो तब जब उनका शुरुआती बुनियादी शिक्षा जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर यहाँ पर उनको जो है मिल पाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये मैंने बता दिया है आपको, ठीक है। तो इस प्रकार जो निष्कर्ष निकलता है, मैं हिंदी में पढ़ देती हूँ, यहाँ पर एक, एक बार देख लीजिए। कंटेम्प्रेरी पॉलिसीज क्या कहती हैं कि डिस्कवरी एक्सप्लोरेशन के साथ साथ कंडीशनिंग भी रेफर करता है प्रोसेस को। टू प्लस टू बता दिया, फोर होता है। पेड़ों को जो है यहाँ पर धूप में रखना इंपॉर्टेंट है, तो आप हर पेड़ को धूप में रख रहे हैं, ठीक है। पैसिव इमिटेशन क्या है कि भाई रेप्लिकेटिंग कर रहे हैं आप किसी चीज़ को, बच्चे ने सुना और उसको इमिटेट किया जा रहा है। बेशक उसको पता है कि जी ऐसे लिखते हैं, उसको पता है कि थ्री ऐसे लिखते हैं, लेकिन टीचर ने गलती से बता दिया कि बेटा थ्री ऐसे लिखते हैं, अब बच्चा उसको जो है दो महीने तक ठीक ही नहीं कर पाया। डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस क्या है, ताकि टीचर यहाँ पर प्रोवाइड कर पाए, ठीक है, गाइडेंस किसको, बच्चे को स्ट्रक्चर तरीके से, है ना। आपने बता दिया कि भाई आपको ये क्वेश्चंस करके आने हैं, बच्चे करके आ गए क्लास में, लेकिन कितना वो सीखे इन सवालों से, ये भी तो इंपॉर्टेंट है। क्लासरूम में होमवर्क इसलिए नहीं दिया जाता कि बच्चे उसको जो है बिजी रखें खुद को, इसलिए दिया जाता है कि बच्चे जो है बेहतर तरीके से सीख पाएँ। आगे बढ़ते हैं, ये मैंने बता दिया आपको, हिंदी में भी आप देख सकते हैं। निष्कर्ष या नकल की यहाँ पर बात की गई है, तो अंतरहीन है अवधारणाओं को समझते बिना देखने या सुनते से देखना और दोहराना, ठीक है, कि आपने किसी चीज़ को देखा, जिसमें बात करते हो ऑडियो वीडियो एड्स को लेकर के कि जितना ज़्यादा आप उसका प्रयोग करेंगे बच्चे उतना बेहतर तरीके से सीख पाएंगे। कंडीशनिंग क्या है, जैसे आपने बहुत बार एग्जाम्पल सुना होगा, ठीक है, जैसे बहुत अगर मैं कॉमन एग्जाम्पल्स की बात करूं कि जो पेट एनिमल्स होते हैं या फिर जो स्ट्रीट जो डॉग्स होते हैं, बहुत बार आपने दरवाज़ा खोला होगा, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांचवी बार जैसे ही आप दरवाज़ा खोलेंगे आपके हाथ में रोटी होना हो, जो आपके स्ट्रीट डॉग्स हैं उनको पता चल जाएगा, कंडीशनिंग हो जाती है कि पक्का ही हमारे लिए कुछ खाने के लिए लेकर के आ रहा है, ठीक है। तो आपके पास आना, आपको सूंघना, उसके पास ही बैठना, ऐसी कंडीशनिंग हो जाती है। तो ये मैंने एग्जाम्पल एनिमल्स के ऊपर बताया है, लेकिन अगर हम यहाँ पर ह्यूमन बींग्स की भी बात करें तो वैसे कंडीशनिंग हमारी काम करती है कि हम किसी चीज़ को लेकर के जो है प्रेरित हो जाते हैं या व्यवहार जो है हमारा प्रतिक्रियाओं के रूप में काम करना शुरू कर देता है और एक ही तरीके से काम करना शुरू कर देता है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर दस की तरफ, टेन है ये। अगला कह रहा है कि कंटेम्प्रेरी पॉलिसीज में education such as education policy 2020 propose करता है लर्निंग शुड बी what, सिखाना क्या है, रिकॉल करना। रिकॉलिंग कहाँ जाएगा, मेमोरी में। जैसे यहाँ पर आपको सीखने के तीन तरीके हैं, आयाम है, एक मेमोरी है, दूसरा अंडरस्टैंडिंग, तीसरा रिफ्लेक्शन है। तो मेमोरी में आपकी कोई चीज़ फिक्स होती है, जैसे आप घर में स्टोर रूम रखते हैं तो स्टोर रूम में आप ऐसा सामान रखते हैं जिसको की आवश्यकता आपको जब पड़ेगी तब आप ले आएंगे, है ना। किचन में सामान आप स्टोर करके रखते हैं कि जब कोई यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो हम सामान को निकालेंगे या उसको आवश्यकता पड़ने पर यूज़ करेंगे। बिल्कुल रिकॉलिंग भी आपका मेमोरी की तरह काम करता है, यानी जिसमें आप फैक्ट्स की बात करते हैं, आप कोई चीज़ जब रिटेन करते हैं, रिकॉल करते हैं, क्रैम करते हैं, वो रिकॉलिंग में आता है। लेकिन अंडरस्टैंडिंग क्या है, जब आप ये जान गए कि भाई मेमोरी में ये तो पता है कि टू प्लस टू क्या है, कंडीशनिंग हो गई है कि टू प्लस टू क्या है, फोर है, कहाँ फिक्स हो गई मेमोरी में।
अंडरस्टैंडिंग में क्या शिफ्ट हो रहा है? अंडरस्टैंडिंग में शिफ्ट हो रहा है कि भाई two plus two is equal to four है, तो जाहिर सी बात है कि टू प्लस टू जब इज इक्वल टू फोर है तो अंडरस्टैंडिंग में बच्चा क्या सीख पाएगा कि भाई फोर मल्टीप्लाई फोर तो सिक्सटीन भी हो गया, सिक्सटीन में टू जोड़ेंगे तो एटीन हो जाएगा, उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ रही है। रिफ्लेक्शन में क्या है, जब यहाँ पर सेकेंडरी लेवल पर बच्चे जाकर के स्कूल, अ, क्लासेस में जाकर के रिफ्लेक्ट कर पाते हैं कि बच्चे अब यहाँ पर स्क्वायर रूट्स निकाल पाएंगे, है ना, प्लस माइनस से आगे जो है, अ, अ, कॉस थीटा को भी समझ पाएंगे, यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री को समझ पाएंगे, ठीक है, थीटा क्या होता है ये जान पाएंगे। बट how, जब वो ये जान पाएंगे कि भाई टू प्लस टू कितना होता है, पाई को जान पाएंगे, बट कैसे रिफ्लेक्ट करेगा, जब नॉलेज मेमोरी रिकॉल करेगी, समझाएगी, फिर रिफ्लेक्ट करेगा, ताकि क्रिटिकली वो सोच पा रहे हैं। तो रिकॉल बेस की बात हो रही है, लेकिन ध्यान रहे यहाँ पर NEP क्या कहता है, NEP कहता है लर्निंग वो हो आपकी जो कि आपको और स्किल्ड करती है और आपको बेहतर बनाती है। टेक्स्ट बुक सेंट्रिक करना है, किताबें पढ़ानी है वहां पर बिठा, बिठा करके बच्चों को नहीं। अगर ऐसा होता तो लर्निंग विदाउट बर्डन का जो कॉन्सेप्ट था आपका वो हम कब का खत्म कर चुके होते, है ना, अ, माफ कीजिए उसको लागू कर चुके होते। तो ये हट जाएगा, नेगेटिव है। एक्सपीरियंशियल की बात की, आपके सिलेबस में भी अलग से लिखा है एक्सपीरियंशियल, मतलब with the help of experiments, exam oriented नहीं बनाना है भाई, पास नहीं करना है। अगर ऐसा होता तो सीसीई का फॉर्मूला अभी जो, अ, अ, अब खत्म हो गया, या फिर अभी हम इनोवेशन की बात करते हैं इलेवन ट्वेल्थ में, अब हमने ये भी जाना, फर्स्ट क्वेश्चन में हम डिस्कस कर रहे थे ना कि साइंस वाला बच्चा अब मैथ पढ़ सकता है, मैथ वाला अब लिटरेचर पढ़ सकता है, लिटरेचर वाला मेडिकल पढ़ सकता है, but how, with the help of a, when the government is completely end of what the exam oriented syllabus और थिंग्स, ठीक है। तो एक्सपीरियंशियल क्या कह रहा है, एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर बेस है। कैसे, जितना बच्चा एक्सपेरिमेंट्स करेगा, बच्चे ने ये जाना कि टू प्लस टू कितना, वन, एक पेड़ को एक पेड़ के साथ जोड़ा तो दो पेड़ हो गए। बच्चे ने ये जाना कि टू प्लस टू कितना होता है, फोर होता है। हमने ये बता दिया बच्चे को कि ग-, जो पत्तों का कलर है वो ग्रीन होता है, यूनिवर्सल ट्रुथ है, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पर ये जान पाएंगे कि भाई वो पीपल का पेड़ हो, चाहे वो सेब का पेड़ हो, चाहे वो अनार का पेड़ हो, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पी-, अ, पत्ते का रंग क्या होगा, ग्रीन होगा, साइंटिफिक रीजन है, ठीक है। एक्सपीरियंशियल क्या है, जहां पर बच्चे नॉलेज को रिजल्ट की तरफ लेकर के जाते हैं। ज-, मैंने वही शुरू में बताया कि लेबोरेटरीज में जब हम जाकर के टेस्ट करते हैं तो हमारा काम क्या है, हम यहाँ पर क्या करते हैं, असम्पशंस बनाते हैं, आइडिया जनरेट करते हैं, केमिकल्स को चूज करते हैं, फिर हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। रिजल्ट्स कई बार क्या आता है, जीरो भी आता है, कई बार हम फिर हाइपोथेसिस बना करके संभावनाओं को क्रिएट करके फिर से उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। मतलब क्या है, learning is completely what the experiential learning. देखिए आप देख भी पा रहे होंगे कंटेम्प्रेरी पॉलिसीज क्या है, किसके ऊपर फोकस करती है, not recalling, not memory, किसके ऊपर फोकस है, अंडरस्टैंडिंग और रिफ्लेक्शन के ऊपर। ये पॉजिटिव है अपने आप में, मेमोरी कभी भी गलत होगा ही होगा, आपका ध्यान रखिएगा इस चीज का। साथ में ओरिएंटेड क्या है, एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाना है, नहीं।
एग्ज़ाम ओरिएंटेड नहीं पढ़ाना है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी हद तक ओरिएंटेशन क्या है आपका, बच्चे की स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना। एग्ज़ाम तो साल में एक बार होगा, लेकिन आपको बच्चे को ऐसे प्रिपेयर करना है कि वो डेली एग्ज़ाम में बैठने के काबिल बने। एक्सपीरियंशियल लर्निंग यहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव शब्द है, सवाल यहाँ से आएगा भी, तो आप ये ध्यान में रख सकते हैं, है ना। जहाँ पर क्या करेंगे, एक्सपीरियंसेस, प्रैक्टिस, सवाल पूछेंगे, टेस्ट लेंगे, क्विजेस लेंगे, ये सारी चीज़ें क्या एक्सपीरियंशियल लर्निंग, ताकि आप बच्चे को क्या कर पाएँ, ऑब्जर्व कर पाएँ और असेस कर पाएँ। जो हमने शुरू में पढ़ा कि एनईपी क्या कहता है कि सारी चीज़ें बेकार है अगर आप यहाँ पर ऑब्जर्वेशन और असेसमेंट्स नहीं कर रहे हैं। ठीक है, हिंदी में पढ़ पाएंगे। अनुभवनात्मक जो शिक्षा है, एक्सपीरियंस के ऊपर जो काम कर रही हैं चीज़ें, छात्रों का व्यवहार जो है उसको अनुभव करना, गतिविधियां जो एक्टिविटी वो कर रहे हैं, वास्तविक दुनिया के साथ जोड़ रहे हैं और सीखने की प्रक्रिया में सक्रिय तरीके से जुड़े हुए हैं और उसको काफ़ी वो प्रोत्साहित कर रहे हैं। ठीक है, ये आप देख भी पा रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो आपकी क्रिटिकल थिंकिंग है ना, यहाँ पर जो हमने डिस्कस किया वो किसको प्रमोट कर रही है, प्रॉब्लम सॉल्विंग नेचर को, क्रिएटिव को, कि कोई बच्चा यहाँ पर मैथ्स में अच्छा नहीं है बट उसको डिबेट बहुत अच्छी करनी आती है, उसको पॉलिटिक्स का बहुत अच्छा नॉलेज है, उसको हिस्ट्री बहुत अच्छी आती है। प्रैक्टिकल सिचुएशन देना है ना बच्चे को। जैसे हम स्कूलों में क्या पेड़ लगाते हैं, बच्चों को हम बताते हैं कि भाई आज पौधा रोपण दिवस है, तो बच्चे क्या करते हैं, गमले ले आते हैं, बच्चों से पौधे मंगवा के लगवाते हैं। प्रैक्टिकल सिचुएशन देते हैं कि अपने पौधे को रोज ऑब्जर्व करो, रोज पानी डालो, देखो वो कितना बढ़ा कितना नहीं बढ़ा। तो बच्चे डेली सीखते हैं, वो ये जान पाते हैं कि किसी भी जो ग्रोथ की शुरुआत होती है वो बिगिनिंग से होती है, एक बीज से शुरू होता है या छोटे से पौधे से शुरू होता है। तो जब जितना बच्चा जुड़ेगा वो इन्वायरमेंट से जुड़ पाएगा, पेड़ पौधों के प्रति सिंपथी रख पाएगा, है ना, जो कि काफ़ी आवश्यक भी आज के वक्त में। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ तो रिकग्नाइज भी करना है क्या इंपॉर्टेंस को, किसकी इंपॉर्टेंस को, जो बच्चा यहाँ पर लर्निंग एक्सपीरियंशियल लर्निंग कर पा रहा है। मैं हिंदी में पढ़ देती हूँ यहाँ पर, ये आप देख पाएंगे। जबकि परीक्षा और पाठ्य पुस्तकें अभी भी शिक्षा में भूमिका निभाती हैं, जाहिर सी बात है। आप, हमने कहा कि भाई एग्जाम ओरिएंटेड हमें नहीं पढ़ाना है, बट डजेंट मीन कि ये तो नहीं कहा कि हम एग्जाम लेना ही नहीं है। एग्जाम क्या है, it is just assessment, है ना। बच्चे से बस पूछना है कि भाई कितना तुम सीख पाए। छात्रों के आधुनिक दुनिया की जटिलताओं के लिए तैयार करना है, यानी जो चैलेंजेस उसके सामने हैं। आज हम बात करते हैं कि भाई आपकी क्वालिटी एजुकेशन बेहतर होनी चाहिए, किसी भी कहाँ से भी पढ़कर आ, आ रहे हैं आप, आपको सब्जेक्ट से ज़्यादा उसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन लागू करना आना चाहिए क्लासेस रूम क्लासरूम में, बट वो कैसे हो पाएगा। स्मार्ट बोर्ड यूज़ करना आना चाहिए, बट वो कैसे हो पाएगा, है ना। जहाँ पर व्यवहारिक स्थितियों में ज्ञान को लागू करने की क्षमता क्या है, अत्यधिक महत्व दिया जाता है। ठीक है, यानी नॉलेज को और भी ज़्यादा ग्राउंड लेवल पर लेकर के आने की बात कही जाती जाती है। जहाँ पर बच्चा मैथ में अगर कमज़ोर है और उसको हिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट है, तो हम क्विजेस करवाएंगे, डिबेट्स करवाएंगे, उसका प्रीवियस नॉलेज चेक करेंगे, है ना, बच्चों के बारे में उसको इंट्रोड्यूस करेंगे ताकि बच्चे का जो मोटिवेशन लेवल है वो बढ़े।
एक प्रकार का निष्कर्ष अगर कि मैं बात करूँ कि कंक्लूजन क्या है, तो समकालीन नीतियाँ यहाँ पर प्रस्तावित करती हैं, सीखना अनुभवनात्मक होना चाहिए आपका, यानी learning by doing and learning without burden, यानी एग्जाम ओरिएंटेड नहीं पढ़ा, पढ़ाना है बच्चे को बहुत ज़्यादा, उतना ही पढ़ाएं जिससे कि उनका एग्जाम पास हो जाए, प्रैक्टिकल नॉलेज से जोड़ें ताकि बच्चे को इतना पढ़ाने की आवश्यकता ही ना पड़े, है ना। तो this is all about NEP everyone. मैं इसका पार्ट टू भी आपके लिए लेकर के आऊँगी क्योंकि ये क्वेश्चन अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं। दस ही सवाल हम कर पाए यहाँ पर, और आपने देखा कि दस सवाल करने में भी एक्सप्लेनेशन देने में काफ़ी समय चला गया। तो कोशिश कर रही हूँ कि आपके समय की बचत भी हो और एग्ज़ाम ओरिएंटेड आपको ही पढ़ाएँ ताकि आप लंबे वक्त तक चीज़ों को याद रख पाएँ। मैं दोबारा से आपको बता दूँ, जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ पर डिस्कस की हैं आपके साथ, ध्यान रहे आपको कि क्वेश्चंस कहाँ से बन सकते हैं, क्वेश्चंस का क्या फॉर्मेट हो सकता है, सवाल कहाँ से बनने की संभावना है, तो कोशिश कीजिए उन चीज़ों को रिकॉल करने का, पीडीएफ को पढ़ने का। हालांकि पीडीएफ पढ़ने में कोई बुराई नहीं है, पर कई बार ऐसा होता है कि बच्चे ज़्यादा थोड़ा सा पीडीएफ ओरिएंटेड हो जाते हैं कि भाई हमें तो पीडीएफ ही पढ़नी है। लेकिन कोशिश कीजिए कि लेक्चर को चाहे आप टू एक्स पे करके देखिए, one point one point five x पे करके देखिए, बट लेक्चर को देखिए, क्योंकि यहाँ से आप ये सीख पाएंगे कि क्वेश्चंस का फॉर्मेट क्या है ना। वो पीडीएफ में आपको पता नहीं चलेगा। पीडीएफ का काम केवल आपको एक नॉलेज का जो है एक कंक्लूजन देना है कि भाई हमने तुमको नोट्स दे दिए, but how to read the notes, it is a very important. आपने सारा पढ़ लिया but you don't know how to attempt the paper, तो गड़बड़ सारी वहीं पर हो जाएगी, है ना। तो मैं बार बार ये बात आपको बोलती हूँ, समय नो डाउट की वीडियोस लंबी होती हैं, समय की कमी सबके पास है क्योंकि आपको बहुत कुछ पढ़ना है, है ना। लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने समय का सदुपयोग करें। जैसे भी समय मिलता है, संडे का कोई दिन फाइनल कर लें, जैसे भी आपको टाइम मिलता है वैसे उसको फाइनलाइज करके आप जो है टू एक्स पे करके वीडियोस को देख डालें, उसके बाद पीडीएफ पढ़ डालें। मैं इंश्योर करती हूँ कि इससे बाहर आपका जो पेपर है वो नहीं जाने वाला है। हालांकि NEP के ऊपर मैंने पहले भी बताया कि एक वीडियो जो है मैं और दोबारा लेकर के आऊँगी, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो हैं कंप्लीट कराने आपको आवश्यक है। यहाँ से सवाल बनेगा आपका, मैं स्टार मार्क कर रही हूँ। सवाल का फॉर्मेट कुछ भी हो सकता है, लेकिन इवैल्यूएशन से सवाल आएगा ही आएगा। सवाल मैं पढ़ देती हूँ। कह रहे हैं कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, शिक्षकों के छात्र मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या है। अभी अभी हमने पढ़ा ना NEP में असेसमेंट्स के बारे में, इवैल्यूएशन यहाँ पर कितने तरह की तरीके के होती है। इनिशिएटिव असेसमेंट होता है आपका, जिससे आप इवैल्यूएट करते हैं बच्चे को, फॉर्मेटिव होता है, समेटिव होता है, इनिशिएटिव होता है, और सबका कौन होता है यहाँ पर, सीसीई होता है। हालांकि बंद कर दिया गया है, बट सीसीई को तवज्जो दी जाती है अभी भी। इसलिए करना चाहते हैं ताकि छात्र की कमजोरियों के बारे में जानकारी इकट्ठा कर पाएँ। क्या ये है? शिक्षकों के शिक्षण को गंभीरता से लेना चाहिए, या फिर नवीन तकनीकी जो तरीकों को अपनाना चाहिए, जो आपके आजकल भाई हम कहते हैं ना कि इनोवेटिव मेथड्स का हम यूज़ करना है, जो आपके NEP में भी बोला गया है, NEP में भी ये बात रखी गई है।
या फिर आइडेंटिफाई करना है एरियाज को फर्दर इम्प्रूवमेंट्स के लिए, है ना। तो सबसे पहले आ, सवाल को सुलझाने का जो तरीका है वो है कि जो नेगेटिव आपका पॉइंट है वहाँ से आपको हटा देना है, है ना। तो यहाँ पर मूल्यांकन आप क्यों करना चाहते हैं? ताकि छात्र के कमजोरियों को के बारे में जानकारी इकट्ठा कर पाएँ, शिक्षकों को शिक्षण की गंभीरता से लेना, क्या ये कारण है? इनोवेटिव पॉइंट्स को फाइंड आउट करना है या सारे के सारे हैं? तो जैसे ही आप यहाँ पर नेगेटिव पॉइंट को हटा देंगे आपका सही उत्तर आपको मिल जाएगा। ओके, इंपॉर्टेंट लिंक्स आपके सामने हैं। ये यूट्यूब का चैनल जहाँ से आप सारी तैयारी कर सकते हैं, D triple S B, E M R S, N T U G C NET और जो है J B T P R T की भी तैयारी चल रही है चंडीगढ़ की, तो वो भी आप देख सकते हैं। telegram के माध्यम से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। मोर ओवर चार हज़ार से ज़्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं यहाँ पर, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्वालिटी डिस्कशन हमेशा कर, करते रहते हैं हम लोग, तो यहाँ से आपको काफ़ी फ़ायदा भी होने वाला है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ यूज़फुल कंटेंट्स के साथ। और ये इमेज मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगी जो कि मेरे पीछे बिल्कुल लगी हुई आप देख भी पा रहे होंगे। तो ये आ, बिल्कुल थोड़ा सा मैं अगर हट जाऊँ तो I think visible नहीं होगा, पीडीएफ में ज़रूर देखिएगा। तो काफ़ी इंप्रेसिव लगी और आप बिल्कुल देख भी पाएंगे कि शिक्षा कितना हमारे लिए महत्वपूर्ण है। उसके बावजूद भी कोई सजेशन, कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछिएगा। बिल्कुल उम्मीद करती हूँ कि जो भी मैंने सवाल आपसे आखिर में पूछा है असेसमेंट करने के लिए आपका, क्योंकि सवाल महत्वपूर्ण भी है, ज़रूरी है, पेपर में आएगा भी, मैं इंश्योर कर रही हूँ किसी भी फॉर्मेट में आ जाए, चाहे वो टीचिंग वाले पार्ट में, चाहे NEP वाले पार्ट में, चाहे एक्सपीरियंशियल वाले पार्ट में, चाहे जनरल अवेयरनेस के पार्ट में आ जाए, तो ये आपको ध्यान में रखना है। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसे लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much everyone for joining me. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ यूजफुल कंटेंट्स के साथ। बने रहिए बीट the Competition के साथ।